दादी नानी द्वारा बताए गए तीस kitchen ke tips और ट्रिक्स। सबसे पहले है, स्टील के बर्तन में दूध उबालने पर दूध अक्सर नीचे लग जाते हैं। दूध उबालने से पहले बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल देने से बर्तन में दूध नहीं लगते हैं। नेक्स्ट है, मिर्च के डिब्बे में थोड़ी सी हींग डाल दीजिए, इससे मिर्च ज़्यादा दिनों तक चलेगा। नेक्स्ट है, फ्रिज में लगे दाग धब्बों को दूर करने के लिए नींबू को काट कर उस पर नमक लगाकर लगड़े, सब दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, मटर पनीर की सब्जी बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा दूध ज़रूर मिलाना चाहिए, ऐसा करने से सब्जी बहुत स्वादिष्ट बनती है। नेक्स्ट है, स्वादिष्ट फिल्टर कॉफ़ी पाउडर डालने से पहले कॉफ़ी फिल्टर में थोड़ी चीनी डालें, फिर उसमें उबाल उबलता हुआ पानी डालें। नेक्स्ट है, स्वादिष्ट और मुलायम ऑमलेट के लिए अंडे फेंटते समय उसमें थोड़ा दूध या एक बड़ा चम्मच पानी मिलाएं। नेक्स्ट है, बिरयानी और पुलाव को सजाने के लिए प्याज को भूनते समय उसमें एक चुटकी चीनी डालें ताकि वे जल्दी भूरे हो जाए। नेक्स्ट है, दाल पकाते समय उसमें एक चम्मच तेल डालें ताकि उसमें दाग न बने और वह चारों ओर न फैले। नेक्स्ट है, पूरियाँ बनाने के लिए गेहूं का आटा गूंथते समय गेहूं के आटे में एक बड़ा चम्मच रवा या थोड़ा सा चावल का आटा मिलाएं। नेक्स्ट है, भिंडी तलते समय उसमें एक चम्मच दही या नींबू का रस डालें, इससे चिपचिपाहट भी नहीं होगी। नेक्स्ट है, दूध का खोया बनाते वक्त तेज आंच रखें, खोया सफ़ेद बनेगा। नेक्स्ट है, चुकंदर में आयरन की मात्रा अधिक होती है, इसके नियमित सेवन करने से चेहरे पर ग्लो आती है। नेक्स्ट है, केले के गुच्छे लटका कर रखने से केला पाँच से छः दिनों तक खराब नहीं होगा। नेक्स्ट है, भिंडी काटने के तुरंत बाद उसमें नींबू का रस मिला दे, इससे भिंडी का लसलसापन खत्म हो जाता है। नेक्स्ट है, खीर बनाते समय चीनी हमेशा अंत में ही डालें, क्योंकि चीनी पहले डालने से चावल ठीक तरह से पक नहीं पाते हैं। नेक्स्ट है, सब्जियों को मीडियम साइज़ में काटना चाहिए, छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने से पकाते समय सब्जी के तत्व नष्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट है, बर्तन में दो चार प्याज के टुकड़े और विनेगर डालकर पाँच मिनट उबालें, फिर साबुन लगाकर साफ करें। बहुत आसानी से बर्तन साफ हो जाएगी। प्याज की नेचुरल एसिड और विनेगर मिलाकर जिद्दी दाग साफ हो जाते हैं। नेक्स्ट है, रेस्टोरेंट जैसा परफेक्ट पनीर बटर मसाला बनाने के लिए हमेशा प्याज टमाटर से आधी मात्रा में ले। चार टमाटर ले रहे हैं तो दो प्याज ले और इन्हें तेल में भुनने के बाद ही मिक्सी में पीसे, सब्जी का स्वाद बेहतरीन आएगा। नेक्स्ट है, दही भिंडी बनाते समय तड़के में थोड़ी सौंफ डालें या बाकी मसाला के साथ सौंफ का पाउडर भी डालें, स्वाद दोगुना बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, एक गिलास पानी में एक चम्मच घी डालें। अगर घी पानी के ऊपर तैरने लगे तो घी असली है और अगर नीचे बैठ जाता है तो घी नकली हो सकता है। नेक्स्ट है, घर पर ही मिक्सी की धार तेज करने के लिए उसमें थोड़े बर्फ़ के टुकड़े और नमक डालकर चलाएं कुछ देर के लिए। नेक्स्ट है, छोले के लिए प्याज भूनते भूनते कुछ उबले चने को क्रश करके प्याज के साथ भूनिए, ग्रेवी गाढ़ी भी होगी और टेस्ट लाजवाब होगा। नेक्स्ट है, बिल्कुल नए स्वाद वाला चटपटा मसाला दही वड़ा बन खाना हो तो वड़े तलने के बाद सादे पानी की जगह नमक, मिर्च, भुना जीरा, चाट मसाला वाले पानी में कुछ देर भिगोए। नेक्स्ट है, बारिश के मौसम में अगर दही का सेवन कर रहे हैं तो भुना जीरा पाउडर, काला नमक और काली मिर्च डालना न भूलें। इस मौसम में दही को पचाने में आसानी होगी और स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। नेक्स्ट है, पालक का जूस दिन में दो बार नियमित पीते रहने से कठिन से कठिन कब्ज का भी निवारण हो जाता है। नेक्स्ट है, आँखों में दर्द होने पर दोनों हथेलियों को रगड़ कर कुछ देर आँखों पर अच्छा रहता है। नेक्स्ट है, हिचकी हो रही हो तो एक से दो चम्मच ताज़ा शुद्ध घी गरम कर सेवन करें। नेक्स्ट है, किसी भी दाल या तरी वाली सब्जी को पतला करने के लिए पानी डालना हो तो हमेशा गर्म पानी ही डालें, ठंडा नहीं, क्योंकि गर्म सब्जी में ठंडा पानी डालते ही स्वाद और रंग दोनों ही खराब हो जाती है। नेक्स्ट है, इडली, डोसा या ढोकला में जल्दी खमीर लाने के लिए तीन से चार हरी मिर्च की डंठल के साथ घोल में रखें और ढक कर रख दे, कम समय में ही बढ़िया बैटर तैयार हो जाएगी। नेक्स्ट है, बर्तनों पर जमे मैल को साफ करने के लिए पानी में थोड़ा सा सिरका व नींबू का रस डालकर उबाल ले, मैल छूट जाएगा। इस तरह से दादी और नानी के कुछ बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।